और आज है संडे, तो संडे की सुबह करीबन साढ़े सात बज गए हैं। तो मैंने सोचा चलिए सभी लोग उठ गए हैं और बेटी भी सो रही है, तो मैं सोची वो भी जो है उठ जाएगी, तब तक मैं जो है थोड़ा बहुत और काम कर लेती हूँ। और आज संडे है तो मैं सोची कि जितना हो सके उतना आज मैं काम कर लूँ। वैसे तो खैर साफ़ सफाई आए थे जब भी मैंने कर ली थी और कपड़े लत्ते नहीं निकाले थे, तो मैं सोची कि चलिए जो है सर्दियाँ भी आ गई हैं और जो है कपड़े लत्ते जो है आ, सर्दियों के वो निकाल लेती हूँ। तो आज मैं उसी की तैयारी में लग गई हूँ सुबह सुबह। तो यहाँ पर मैंने जो है कपड़े रखने की जगह बना रही हूँ सुबह ही सुबह। तो पहले तो यहाँ पर जो है बिस्तर रखते, अभी भी जो है बिस्तर ही रखेंगे, लेकिन पहले अभी जो है थोड़ी गर्मियों के बिस्तर थे, यहाँ पर थोड़ी सी जगह में बन जाते थे। और अभी जो है कंबल वगैरह रजाई चाहिए रखेंगे तो उसके लिए जगह ज़्यादा चाहिए और जगह इतनी है नहीं जो कि यहाँ पर मैं कपड़े रख सकूँ। तो पहले यहाँ पर जो है नीचे मैंने पटिया रख दी थी। तो पटिया मैंने इसलिए रखी थी क्योंकि यहाँ पर जो कूलर रखा है ना, गर्मियों में पानी भरते हैं ना, तो जो है कूलर पानी जैसे कि गिरता है या फिर बच्चे भर देते, ज़्यादा भर जाता है तो नीचे निकल जाता है। यहाँ जो कपड़े रखे रहते ना बिस्तर, वो गीला हो जाते थे, इसलिए मैंने जो है पटिया रख दी थी। तो पटिया भी छोटी पड़ रही हैं तो मैंने उनको हटा दिया और ऐसे ही हमने एक जो है टाट बिछा दिया वहाँ पर। और उसके बाद मैंने पूरी वहाँ की साफ़ सफाई करके तो फिर मैंने सोचा चलिए अब जो है पलंग पेटी खोल लेती हूँ और जो है बिस्तर वगैरह जो भी है ऊनी कपड़े हैं, रजाई गद्दे वो सब निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने पहले अभी मैं आए थे ना जब भी मैंने ऐसे ही रख दिए थे, मैं सोची कि जो है ऊनी का कपड़े निकालूंगी तभी जो है अच्छे से सेट करूँगी, तब तक जो ऐसे ही रखे रहे। और भी बीच में कोई ना कोई सामान निकालना ही पड़ता था इसमें से, तो फिर मैंने सोचा चलिए जो है बाद में करूँगी। यहाँ पर है ना जो एक पर्दा थी, तो पर्दे में से वो कॉटन होती ना एकदम कड़क वाली, वो टूट रही थी, तो पूरे बिस्तर पे हो गई और इतना मतलब गंदा लग रहा था जैसे कि पता नहीं कितने दिन से साफ़ सफाई नहीं हुई है, ऐसा लग रहा था। तो मैं उसी को जो है झटक रही हूँ इस तरीके जो है एकदम मतलब छोटा छोटा कत, कतरन जो है सब तोड़ गया, गिर गया, तो मैं उसी को साफ़ कर रही हूँ। और जितने भी कपड़े होते हैं ना मेरे सारे के सारे मैं इसी में भर के रख देती हूँ, जगह नहीं है ज़्यादा, इस वजह से फिर मैं सोचती हूँ कि सारे कपड़े मैं इसी में रख दूँ।
वैसे जो पहनने वाले होते हैं डेली के वो तो बाहर रखती वैसे जैसे कि कहीं जाने आने वाले होते हैं वो मैं इसी में रख देती हूँ। तो यहाँ पर मैं सारे कपड़े हटा के और अब मैं जो निकाल लेती हूँ उन्हीं कपड़े। तो यहाँ पर मैं एक बैग में ही भर के रख देती हूँ उन्हीं कपड़े जितने भी होते हैं बैग में भर के रख देती हूँ। तो जब ज़रूरत होती है तब निकाल लेती हूँ, नहीं हो तो आराम से उसी में पैक बने रहते हैं। तो अभी देखिए ज़रूरत पड़ गई है तो मैंने सोचा चलिए निकाल लेती हूँ। यहाँ पर जो है बेटी की जो डांडियाँ थी वो एक गुम हो गई थी, एक रखी हुई थी बैग में और एक रखी हुई थी ऐसे ही बाहर पड़ी हुई थी, एक मिल गई उसको जो अभी नवरात्रों में उसको ज़रूरत थी तब उसको जो है नहीं मिली और आज देखिए अभी मिली तो मैंने उठा करके रख दी दोनों। यहाँ पर हमने ऊनी कपड़े निकाल लिए हैं, बच्चों के हैं, मेरे हैं, सबके ही हैं, तो सारे कपड़े मैंने निकाल लिए और बैग मैंने खाली कर दिया और जो अभी ज़रूरत के नहीं है वो मैंने ऐसे ही में रख दिए, बैग में ही भर के रख देती हूँ। जितनी भी मेरी जो साड़ियाँ थीं जो कि अभी नहीं पहनती हूँ वो मैं सब इसी में भर के रख देती हूँ। कुछ जो है पन्नियों में भर के रखी हैं और कुछ इधर उधर ऐसे ही मैंने रख दी थी। वैसे छोटे मोटे कपड़े थे उसके तो हमने तकिया ही बना ली थी और जो साड़ियाँ वगैरह हैं इनको तो अभी कुछ काम है नहीं और साड़ियाँ हैं वो ऐसी हैं जो कि इनका कुछ बन भी नहीं सकता, डिज़ाइन वाली हैं, ऐसे मोटी मोटी हैं, तो इसलिए फिर मैंने भर के ही रख दिए। देखेंगे कभी किसी को जो है दे दूँगी, किसी को ज़रूरतमंद को, और नहीं तो फिर जो है कुछ काम में ले लूँगी। तो ऐसी मैंने रख दी। अब जो है कंबल निकाल लेती हूँ। तो पूरी जो है हमारी सर्दियों की तैयारियाँ आज हो रही हैं। तो काफ़ी ज़्यादा अभी ठंड बढ़ गई है यहाँ पर, गाँव में तो उससे भी ज़्यादा हो गई है। तो गाँव में तो कब से जो है रजाइयाँ निकल आई हैं, ऊनी कपड़े वो भी निकल आए ओढ़ने पहनने वाले, लेकिन यहाँ पर इतनी ज़्यादा नहीं थी। तो फिर मैंने सोचा कि निकालूंगी जब ज़्यादा ज़रूरत होगी तब। तो अभी थोड़ी सी मतलब रात में जब सोते हैं ना तो कंबल की ज़रूरत पड़ती है, तो फिर मैंने सोचा चलिए निकाल ही लेती हूँ और सारे कपड़े भी जो निकाल लूँगी साथ में ही। तो जितने भी कपड़े थे उन्हें वो मैंने सब निकाली और जो अभी गर्मियों के कपड़े थे वो मैंने छोटे छोटे कंबल थे ओढ़ने वाले वो मैंने सब इसी में रख दिए हैं और छोटी छोटी गादी वगैरह हैं वो भी रख देती हूँ। और उसके बाद में यहाँ पर मैंने सारे कपड़े अच्छे से रख दिए थे और रखने के बाद में फिर मैंने सोचा कि चलिए अभी मैं ढूंढ ढांड के रख देती हूँ कम जो गर्मियों के चद्दर वगैरह थे वो। तो यहाँ पर हमने सारे कपड़े रख दिए और एक दो बच्चे होंगे वो कभी ज़रूरत पड़ी, सॉरी बीच में जब लगेगा कि ज़रूरत है तो निकाल लूँगी और नहीं तो फिर इसी में अभी रहने देते। तो यहाँ पर हमने पलंग पेटी अच्छे से लगा दिया है। उसके बाद में हम सोच रहे हैं कि ये जो इस पर ये टाट बिछा हुआ है ना तो ये बिल्कुल खिसक के इधर आ गया। तो मैं सोची कि इसको जो है सही कर लेती हूँ, लगे हाथ नहीं तो फिर बाद में हो, होता नहीं है, फिर लगता है कि ना बाद में करूँगी, बाद में। तो मैंने सोचा चलिए कर लेती हूँ। तो ये टाट बिल्कुल नीचे खिसक गया। टाट मैंने इसलिए बिछाया कि है ना, जो इसमें कपड़े लत्ता सामान रखा हुआ ना तो ऊपर से थोड़ी बहुत धूल जाती है तो इसलिए मैंने इस पर जो है टाट बिछाया था। तो इसको मैं सही कर देती हूँ और उधर बिछी हुई है पटिया। पटिया दोस्तों मैंने इसलिए बिछाई क्योंकि यहाँ पर जो है, जो इस तरफ़ थोड़ा सा ऊँचा है ना, इसको सिराना बोलते तो सिराना उस तरफ़ था और जो इस तरफ़ का जगह है वो इधर थी तो मैंने उल्टा कर दिया है क्योंकि यहाँ पर है ना जो गद्दा बिछता था ना वो नीचे खिसक जाता है। फिर मैंने उसको इधर किया और जो पैर की साइड थी वो मैंने सिर की तरफ़ कर दिया। तो इसलिए फिर जो है वो नीचा था। फिर उन्होंने जो है हस्बैंड जी ने जो है उनको वही लेटते हैं इस पर तो उनको थोड़ा सा अजीब सा लगा, बोले यहाँ पर जो सिर है ना वो ऐसा लगता है कि गड्ढे में है। तो इसलिए फिर उन्होंने जो एक पटिया रख ली इस पर तो पटिया थोड़ी ऊँची सी करके ऐसी रख ली थी, उसके ऊपर रख देती हूँ गद्दा। तो गद्दा इतना भारी था दोस्तों, अकेले उठता नहीं है, नीचे खिसका के तो मैंने रख दिया है, लेकिन उठा नहीं अकेले। तो फिर मैंने ना मदद लेके तब जो है गद्दा ऊपर रखवाया है तो ऊपर रख गया है। तो मैं सोची चलिए इस पर जो है दूसरी बेडशीट बिछा देती हूँ। तो जो है मेरा आधा पत्ता तो जो है काम हो ही जाएगा सुबह का। अभी जो है नाश्ता वगैरह कुछ भी नहीं बना है, बच्चे भी एक उठ रहे हैं, कोई जो है उस कमरे में लेटा हुआ था। तो फिर मैंने जो है सोचा कि इस कमरे का जो है आज काम पूरा फिनिश कर देती हूँ, झाड़ू पोछा और जो भी सारा काम है मैं सारा काम आज जो है करके उसके बाद में फिर जो है मैं नाश्ता वगैरह जो है बनाऊँगी। और यहाँ पर देखिए मैं जो है बेडशीट बिछा रही हूँ और बेडशीट जब तक अच्छे से जम नहीं जाती ना, अच्छे से सेट नहीं होती, तब तक बिछाने में अच्छा नहीं लगता है। बाद में देखो ना तो बहुत ही ऐसा लगता है कि काम जो है अधूरा सा लगता है ना। तो फिर जो भी काम करती है ना ऐसा करती है जैसे कि मतलब बाद में देखने में भी अच्छा लगे और एक दो दिन तक जो है सेट बनी रहे। तो अभी मैंने जैसे बिछाई है ना ऐसे करीबन दो चार दिन तो हमारी अच्छे से बेडशीट बिछी रहती है। बस थोड़ी बहुत जो सुकड़न होती है और वो तो खैर बीच बीच में जब बिस्तर झाड़ते हैं तब जो है कर ही देते हैं। नहीं तो जो मैंने अच्छे से अभी सेट की ना ऐसी मैं बिछा देती हूँ तो करीबन छः दिन आराम से जो है चल जाती है।
तो देखिए बहुत अच्छे से जो है सेट हो गई है। अब जो है गद्दे को पीछे खिसका देती हूँ और उसके बाद में हम जो है रख देती हूँ तकिया अच्छे से। तो इस तरीके जो है बेडशीट बिछा दो तो आराम से दो चार दिन चल जाएगी। बस यहाँ पर हमारा थोड़ा बहुत तो काम हो गया है बेडशीट का, जो बेडशीट मुझे चेंज भी करनी थी और सामान वगैरह भी निकालना था, तो वो मेरा जो है आधा पत्ता जो है काम तो हो ही गया है। तो बस अभी मैं जो है कपड़े लेते हैं वो मैं सारे के सारे जो है कपड़े उठा करके जो कंबल वगैरह हैं वो तो मैं रखती हूँ धूप में, तो धूप में एक दो दिन जो है सुखा लेंगे, सुखाने के बाद में फिर जो है इसको ओढ़ेंगे। तो वैसे तो खैर मैंने जब रखे थे जब भी जो है मैंने धुल के रख दिए थे, और अभी तो खैर धुलूँगी नहीं, बहुत भारी भारी कंबल है तो अकेले तो ये सारे काम नहीं होते हैं धुलना के, मतलब कपड़े वपड़े धोने के, जैसे छोटे मोटे कपड़े होते हैं उन्हीं वो तो धो डालते, लेकिन कंबल है जो अकेले नहीं धुलते। तो मैं सोची जो है सुखा देती हूँ धूप में, तो सारे कंबल में रख के आ गई हूँ, अभी मैं डाले नहीं है। तो मैं सोची कि पहले तो यहाँ पर जो भी कपड़े हैं पहले सेट कर देती हूँ, और जो बिस्तर वगैरह नीचे पड़ा हुआ है उसको उठा करके रख देती हूँ यहाँ पर। उसके बाद में फिर जो है मैं कंबल डालूँगी और जो स्वेटर वगैरह है इनको डालूँगी मशीन में धोने के लिए। तो यहाँ पर देखिए कैसा जो है बीज फैला हुआ है। तो सारे काम जो है जल्दी जल्दी से करती हूँ और खाने पीने का भी टाइम हो जाता है। सुबह सुबह जो है सबको भूख लगती है, बच्चे जाते हैं स्कूल तो सुबह साढ़े छः बजे खाते हैं, तो फिर उनको भी जो जल्दी भूख लगती है। तो मैं सोची जल्दी जल्दी सारे काम जो है मैं करती हूँ और उसके बाद में फिर जो है बनाती हूँ नाश्ता वगैरह। तो यहाँ पर जितने भी बिस्तर हैं उठा करके ऊपर रख दूँगी और उसके बाद में फिर मैंने यहाँ पर जो है बिस्तर रख दिया था। और यहाँ पर जितने भी जो कपड़े थे सारे कपड़े मैं उठा करके ले गई हूँ मशीन में डालने के लिए, इनको डाल दूँगी मशीन में और धुल के उसके बाद में फिर सुखाऊंगी। तब तक यहाँ पर मैं जो है जो झाड़ू पोछे का है वो कर लेती हूँ जल्दी से। बच्चे भी उधर से बिस्तर उठा के लाए थे, मैंने कहा इसको भी लगा देती हूँ। फिर मैं झाड़ू पोछा और जो कपड़े मशीन में डाले हैं वो धुल के डालूँगी और यहाँ पर जो भी काम है वो मैं जल्दी जल्दी से करूँगी। तो आज का जो वीडियो है इतना सा ही है दोस्तों, तो आगे का वीडियो मैंने नहीं बना पाया और वीडियो बनाती हूँ ना तो बहुत लंबा हो जाता है, इस वजह से इतना ही था दोस्तों। मिलेंगे आपसे नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे।